जय हिंद दोस्तों, welcome to the GS world. दोस्तों, आज आपकी Reasoning Mock test की सातवीं क्लास है। इससे पहले हमने सभी क्लासों में रिजनिंग के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं और ये आपकी सातवीं क्लास है। ये क्लास आपकी सभी आगामी परीक्षाएँ जैसे कि UP triple S C PET, UP police, railway group D और एसएससी की सभी परीक्षाएँ, साथ ही साथ वो सभी परीक्षाएँ जिनमें रिजनिंग पूछी जाती है उनके पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये क्लास इस वजह से भी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि इसमें मैं जो भी क्वेश्चंस लेती हूँ वो सब के सब प्रीवियस ईयर से लिए जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज आपका सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी तरह संबंधित है जैसा पहला पद दूसरे से संबंधित है। तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए, यहाँ पर दो वर्ड दिए गए हैं, इन दोनों वर्ड के बीच में एक रिलेशन है, वही रिलेशन हमें यहाँ फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम इन दोनों के बीच का रिलेशन देख लेते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बी से ए और एस से क्यू जा रहा है। इसका मतलब माइनस वन करेंगे तो ए आ जाएगा, माइनस टू करेंगे तो क्यू आ जाएगा, फिर प्लस वन करेंगे तो यू आ जाएगा और प्लस टू करेंगे तो पी आ जाएगा। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर minus one, minus two, plus one और प्लस टू की सीरीज चल रही है। यही सीरीज हमें इसमें फॉलो करनी है। तो चलिए इसे नीचे लिख लेते हैं। डी से यदि हम माइनस वन करेंगे तो सी आएगा और यदि ये यहाँ पर यू है, यदि माइनस टू करेंगे तो एल आएगा, प्लस वन करेंगे तो वी आएगा और प्लस टू करेंगे तो ई आएगा। यानी कि सी एल वी ई हमारा आंसर होगा। इस हिसाब से option number C is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, नीचे दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं। हमें यहाँ पर त्रिभुजों को गिनकर बताना है। तो इसकी एक ट्रिक होती है। ट्रिक क्या होती है, देखिए सेंटर से जितनी भी लाइनें जा रही हैं उन लाइनों को आपको काउंट करना है। वन, टू, थ्री और फोर, फोर लाइनें हो गई, ठीक है। वन, टू, थ्री और फोर, ये फोर लाइनें हो गई। तो हम क्या करेंगे, फोर इंटू टू कर देंगे तो ये हो जाएगा एट, यानी कि यहाँ पर एट त्रिभुज हैं। जब यहाँ पर एट है तो यहाँ पर भी एट ही होंगे, यानी कि टोटल सोलह त्रिभुज हो गए। और यहाँ पे आप ध्यान दीजिए कि ये एक बड़ा त्रिभुज भी बन रहा है, कॉम्बिनेशन का बड़ा त्रिभुज बन रहा है, तो एक ये होगा और इसका अपोजिट लेंगे तो एक ये होगा, यानी यहाँ पर दो और अलग से त्रिभुज हैं। इसका मतलब टोटल त्रिभुज हो गए हमारे पास अठारह। इस हिसाब से हमारा option number C is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, दिए गए कथनों पर विचार करें और बताएं कि दी गई धारणाओं में कौन सी धारणा कथन में निहित है। देखिए, यहाँ पर आपको एक स्टेटमेंट दी है और धारणा दी है। धारणा यानी कि अजम्पशन, मतलब जैसे लोग अज्यूम कर लेते हैं ना अपने मन में, वही होती है धारणा। तो स्टेटमेंट ये कह रहा है कि एक धनी व्यक्ति को मधुमो, मधुमेह यानी कि डायबिटीज़, एक धनी व्यक्ति को डायबिटीज़ होने की अधिकतम संभावना होती है। ये जो स्टेटमेंट है ये सौ परसेंट सही है, ठीक है। तो एक धनी व्यक्ति को मधुमेह होने की अधिकतम संभावना होती है। अब देख लेते हैं धारणा क्या कह रहा है। तो पहली धारणा ये है कि धनी व्यक्तियों में मृत्यु का अधिकतर कारण मधुमेह है। तो ये धारणा बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो धनी व्यक्ति होते हैं उनमें डायबिटीज़ ही मृत्यु का कारण नहीं होता है, और भी बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती है, उस वजह से तो मृत्यु हो सकती है। तो इसका मतलब है कि पहली धारणा तो गलत हो गई। दूसरी देखते हैं, गरीब व्यक्तियों को मधुमेह नहीं होता। तो ये स्टेटमेंट भी गलत है, क्योंकि जो गरीब व्यक्ति है ऐसा ज़रूरी नहीं है कि उन्हें डायबिटीज़ ना हो, उन्हें डायबिटीज़ भी हो सकता और बीमारियाँ भी हो सकती हैं। इस हिसाब से हमारी धारणा ना तो पहली सही है ना दूसरी। इसका मतलब हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला क्वेश्चन है कि ए बी सी डी और ई एक पंक्ति में बैठे हैं। सी पश्चिम छोर पर बैठा है, ई और सी, ई जो है बी और सी का पड़ोसी है। ए और सी के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं, पूर्वी छोर पर कौन बैठा है। हम एक काम करते हैं, एक एक करके हम क्वेश्चन पढ़ते हैं और उसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे दिशा लिख लेते हैं, ये है ईस्ट और ये है वेस्ट। क्वेश्चन ये कह रहा है कि सी जो है पश्चिमी छोर पर बैठा है, यहाँ पर सी बैठा है। ई जो है बी और सी का पड़ोसी है, यहाँ पर ई है और यहाँ पर बी है। ई देखिए सी का भी पड़ोसी है और बी का भी पड़ोसी है। फिर आगे क्वेश्चन ये कह रहा है ए और सी के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं। देखिए यदि हम यहाँ पर ए ले लें तो ए और सी के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं, ठीक है। फिर हमारा क्वेश्चन ये कह रहा है कि पूर्वी छोर पर कौन बैठा है। देखिए एक पंक्ति में पांच लोग बैठे हैं, ए बी सी डी और ई। यहाँ पर चार लोग ऑलरेडी हैं, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर होगा डी। और पूर्वी छोर पर कौन बैठा है, डी। इस हिसाब से हमारा option number D is correct. ये थोड़ा मिसप्रिंटिंग हो गई है, ये हमारा क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, दिए गए पैटर्न को ध्यान से पढ़ें और दिए गए विकल्पों में उस संख्या का चयन करें जो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। चलिए देख लेते हैं इसे कैसे सॉल्व करना है। तो इसमें कोई भी ट्रिक लग सकती है, इनटू की, डिवाइड की, प्लस की, कोई भी ट्रिक लग सकती है, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, पहली लाइन को एडिशन करके देख लेते हैं। तो जब हम twenty plus sixteen plus thirty three करेंगे तो हमारा आंसर सिक्सटी नाइन आएगा। फिर उसके बाद हम नीचे वाली लाइन को ऐड करते हैं, twenty seven plus nineteen plus twenty three करेंगे तो ये भी सिक्सटी नाइन आएगा, सेम आ रहा है। इसका मतलब यहाँ पर प्लस की सीरीज चल रही है। तो हम यहाँ पे ट्वेंटी टू प्लस फिफ्टीन करेंगे तो हमारा क्या आएगा आंसर, थर्टी सेवन। यदि हम सिक्सटी नाइन में थर्टी सेवन को घटा दें तो हमारा क्वेश्चन मार्क की जगह का नंबर निकल आएगा। तो सिक्सटी नाइन में थर्टी सेवन को घटाने पर थर्टी टू आ रहा है, यानी कि बाईस, पंद्रह और बत्तीस इन तीनों को जोड़ा जाएगा तो आएगा सिक्सटी नाइन। इस हिसाब से हमारा option number B is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब हमारा अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए आरेख में कितने हॉकी खिलाड़ी फुटबॉल खेलते हैं? देखिए, ये जो सर्कल है ये हॉकी खिलाड़ियों के लिए है, ये सेकंड वाला सर्कल फुटबॉल प्लेयर के लिए है और ये थर्ड वाला सर्कल क्रिकेट प्लेयर के लिए है। लेकिन हमारा क्वेश्चन सिर्फ हॉकी और फुटबॉल प्लेयर के लिए है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि कितने ऐसे खिलाड़ी हैं जो हॉकी और फुटबॉल फुटबॉल दोनों खेलते हैं। तो देखिए, जो जो नंबर आपको हॉकी और फुटबॉल दोनों मिलता है उसे ही आपको उठाना है। तो देखिए, जो ट्वेंटी टू है ये हॉकी प्लेयर में भी आ जाएगा और फुटबॉल प्लेयर में भी आ जाएगा। इस हिसाब से हमारा option number D is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, कुछ महिलाएँ बुद्धिमान होती हैं, सभी बुद्धिमान इंजीनियर हैं। ये स्टेटमेंट और कंक्लूजन वाला क्वेश्चन है। आपको स्टेटमेंट पढ़ना है, उसके बाद फिर कंक्लूजन पढ़ के अपना आंसर निकालना है। तो हम सबसे पहले स्टेटमेंट पढ़ते हैं। पहला स्टेटमेंट ये कह रहा है कि कुछ महिलाएँ बुद्धिमान होती हैं, ठीक है, हम डायग्राम बनाते हुए चलेंगे। दूसरा स्टेटमेंट ये कह रहा है कि सभी बुद्धिमान इंजीनियर हैं। देखिए, ये है बुद्धिमान और सभी बुद्धिमान क्या है, सभी बुद्धिमान हैं इंजीनियर, ठीक है। और फिर पहला स्टेटमेंट है कि कुछ महिलाएँ बुद्धिमान होती हैं, तो ये बुद्धिमान है, हम बुद्धिमान का थोड़ा सा एरिया ले लेंगे और ये हो गई महिलाएँ। तो कुछ महिलाएँ, ये देखिए, कुछ महिलाएँ बुद्धिमान होती हैं, सभी बुद्धिमान इंजीनियर होते हैं। अब स्टेटमेंट पढ़ते हैं, मतलब कंक्लूजन पढ़ते हैं, ठीक है। ये स्टेटमेंट के बेस पे हमने डायग्राम बना लिया और अब हम कंक्लूजन पढ़ेंगे। तो पहला पहला कंक्लूजन है कि कुछ महिलाएँ इंजीनियर हैं। आप देख सकते हैं कि ये महिलाओं का सर्कल है और ये इंजीनियर का सर्कल है और यहाँ पे थोड़ा सा एरिया लग रहा है, महिलाओं में इंजीनियर का थोड़ा सा एरिया लग रहा है। उस हिसाब से हमारा स्टेटमेंट सॉरी कंक्लूजन वन तो सही हो गया। कंक्लूजन सेकंड देखते हैं, सभी इंजीनियर बुद्धिमान हैं। देखिए, बुद्धिमान इंजीनियर हो सकते हैं, स्टेटमेंट के हिसाब से बुद्धिमान इंजीनियर हैं, लेकिन इंजीनियर बुद्धिमान नहीं हो सकते, हम उल्टा नहीं जा सकते। इस हिसाब से हमारा स्टेटमेंट सेकंड गलत हो जाएगा। इस हिसाब से हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में उस संख्या को चुनें जो दी गई सीरीज में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। यहाँ पर एक सीरीज़ दी गई है और आपको यहाँ पर नंबर फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम इनके बीच का रिलेशन देखेंगे, फिर अपना आंसर निकालेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आप क्वेश्चन को ध्यान से देखिए कि इसमें कहीं स्क्वायर और क्यूब का फॉर्म तो नहीं चल रहा है। जी हाँ, इसमें इसमें क्यूब का फॉर्म चल रहा है। कैसे, ये देखिए, अगर हम टू का क्यूब करें, थ्री का क्यूब, फोर का क्यूब, फाइव और सिक्स का क्यूब करेंगे, टू का क्यूब करेंगे तो एट आएगा, थ्री का करेंगे तो ट्वेंटी सेवन आएगा, यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, यहाँ पे सिक्सटी फोर होगा। फोर का क्यूब करेंगे तो सिक्सटी फोर आएगा, फाइव का करेंगे तो वन ट्वेंटी फाइव आएगा और सिक्स का क्यूब करेंगे तो टू वन सिक्स आएगा। इस हिसाब से हमारी अगली सीरीज होगी सेवन का क्यूब। तो सेवन का क्यूब करेंगे तो हमारा आंसर क्या होगा, थ्री फोर्टी थ्री, यानी कि हमारा option number C is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं। एक मिनट दोस्तों, हम्म, अब हमारा अगला क्वेश्चन है, उस विकल्प को चुनें जो तीसरी संख्या से उसी तरह संबंधित है जैसी पहली संख्या दूसरे से संबंधित है। ये देखिए यहाँ पर दो क्वेश्चन दिए हैं, मतलब दो संख्याएं दी हैं और इनके बीच का रिलेशन है। हमें वही रिलेशन फाइंड करना है, पता करना है, फिर वही रिलेशन यहाँ पे फॉलो करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिख ले रहे हैं। तो आप देख सकते हैं ये पाँच का स्क्वायर है, ये चार का स्क्वायर है, लेकिन ये ट्रिक हम फॉलो नहीं कर सकते क्योंकि फोर्टी वन एक ऐसी संख्या है जो किसी का स्क्वायर नहीं है, तो इसलिए ये ट्रिक तो काम नहीं करेगी। हम क्या करते हैं, इनके बीच का डिफरेंस निकाल लेते हैं। डिफरेंस निकालेंगे तो नाइन आएगा। यदि हम फोर्टी वन में नाइन घटाएंगे तो थर्टी टू आएगा और हमारे ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर ए में थर्टी टू दिया हुआ है, तो हमारा option number A is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आरेख आदमी, पिता और भाई के बीच के संबंध को अच्छी तरह से निरूपित करता है। यहाँ पे चार डायग्राम दिए गए हैं और आपको आदमी, पिता और भाई इन तीनों के बीच का रिलेशन फाइंड करके इन डायग्राम में बताना है कि कौन सा आंसर सही होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं आदमी। आदमी के लिए हम एक सर्कल बना लेते हैं। फिर अगला है पिता। देखिए आदमी के अंदर पिता आ जाएगा। फिर अगला है भाई। पित, भाई जो है वो पिता भी हो सकता है और भाई भी हो सकता है, तो पिता और भाई रिलेटेड होंगे। ठीक है, आदमी के अंदर आ गया पिता, ठीक है, और जो भाई है वो भाई के साथ साथ पिता भी हो सकता है। तो इस हिसाब से हमारा option number C is correct. दोस्तों ये था आज का आपका रिजनिंग का Mock test की क्लास। तो उम्मीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि अच्छा लगा तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद दोस्तों।